तो सॉकेट तक का कनेक्शन हो गया और स्विच का नट जो होता है अच्छा से टाइट कर देना है। और ये बोर्ड में पीवीसी बोर्ड में छेद कर लेना है टेस्टर से या पेचकस से। और ये दोनों बोर्ड को फिट करने के लिए तैयार है। देख लिए दोस्तों किस तरह से हम पीवीसी में छेद कर दिए। अब ये दोनों तार जो है पीवीसी के अंदर से डाल के बाहर निकलना है और बोर्ड का नट टाइट कर देना है। देख लिए दोस्तों किस तरह से हम नट टाइट कर दिए। देख लिया दोस्तों मेरा बोर्ड टाइट हो चुका है। अब दिखाते हैं दोस्तों इसकी वायरिंग किस तरह से किया जाता है। वायरिंग करने के लिए दोस्तों मेरे पास जीरो पचहत्तर तार है। जीरो पचहत्तर तार को हमको स्विच के दोनों टर्मिनल को फेज डालना है, तो दोस्तों तभी सॉकेट चलेगा। स्विच को दोनों टर्मिनल में दोस्तों हमको फेज डालना है, तो दोनों का नीचे वाला नट खोल लेना है पहले। स्विच का निचला नट जिसमें कि इनपुट रहता है दोस्तों, ये देख लीजिए हमने इनपुट में वायर अच्छा से मोड़ के फेज वायर को फेज कनेक्ट इसी जगह करना है, इसको अच्छा से टाइट कर देना है। हमने यह नट को टाइट कर दिया। ये देख लिया दोस्तों हमने ये नट को अच्छा से पूरी तरह से मेरा नट टाइट हो चुका है। नट हम टाइट कर रहे हैं। अभी इस तार को जो है इस तार को कट कर देना है, बाद में हम लगाएंगे। अभी इसको हम कट कर लेते हैं दोस्तों सटा के। मेरा तार कट हो चुका है। देखिए दोस्तों सॉकेट के कनेक्शन किस तरह से होता है। सॉकेट का एल देख लीजिए, स्विच का ऊपर वाला टर्मिनल, एक स्विच का जो है एक थेम्बल बोलते हैं जिसको टर्मिनल बोलते हैं, वो खाली है। तो और सॉकेट का एल वाला टर्मिनल में एक वायर डालना है। तो देख लीजिए दोस्तों स्विच का ऊपर से वायर लेना है हमको, ऐसे करके ऐसे हम ले लिया स्विच का ऊपर से, मैंने स्विच के ऊपर से ले लिया दोस्तों। अब दिखाएंगे, यह तार को कट कर लेना है थोड़ा सा सॉकेट तक नाप के कट करके दोस्तों इसको छील लेना है थोड़ा सा अच्छा से, छील के मोड़ लेना है, पलटा देना है अच्छा से, आपस में पलट जाएगा। होगा दोस्तों इससे क्या कि आपका फुसरा नहीं निकलेगा और कनेक्शन अच्छा से रहेगा। तो दोस्तों देख लीजिए एल जिस टर्मिनल में है हम प्रॉपर एल में ही डाल रहे हैं। देख लीजिए दोस्तों उधर एन है तो इधर एल है, हम एल में डालते हैं। सेम उसी तरह से ये भी स्विच का कनेक्शन दिखाएंगे, इसमें नेगेटिव में डालेंगे। वीडियो में आप बने रहिए, वीडियो पूरा वॉच कीजिए, आप खुद से बोर्ड बना सकते हैं दोस्तों। दोस्तों हम लोग कोई बड़ी यूट्यूबर नहीं है, फिर भी हमारे पास कमेंट आया है कि सर ऐसा बोर्ड भी चाहिए। हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किए, ये बोर्ड बनाने का खास मकसद यही मेरी यही है। ये देख लीजिए दोस्तों स्विच का दूसरा वाला टर्मिनल में, दूसरा स्विच में ऊपर में हमको तार डाल के टाइट कर देना है। ये हमने तार डाल के टाइट कर दिया। देख लीजिए दोस्तों। अब फिर ये वायर को कट कर लेना है, थोड़ा सा टुकड़ा बना के हमने कट कर लिया और तार को अच्छा से छील देना है दोस्तों।
हमने तार छील लिया अच्छा से, तार छील के मैंने पलट दिया, ये देख लीजिए दोस्तों। और सॉकेट का एल वाला टर्मिनल जिधर है, एल वाला टर्मिनल उसमें लिखा हुआ रहता है दोस्तों, ये हमेशा याद रखना है। ये सारा आदमी ये बात की जानकारी नहीं देगा, मैं प्रूफ के साथ बोलता हूँ। एल और एन बहुत फ़र्क होती है दोस्तों। कोई भी सामान में बहुत सामान ऐसा होता है कि जिसमें उल्टा लाइन अफेक्ट नहीं करता है। तो दोस्तों ये बात याद रखना है कि हमको लाइन उल्टा नहीं देना है। अब दोस्तों इसकी नेगेटिव वायरिंग देख लीजिए। नेगेटिव वाला एन वाला टर्मिनल में सॉकेट का डालना है एक वाला में, और यही वायर को उधर से लेके जाना है हमको, वो भी दिखाएंगे। वीडियो में बने रहिए दोस्तों। ये तार को थोड़ा सा पलट देना है हमको, हमने पलट दिया। ये वायर को छील लेना है, पूरे काटना नहीं है दोस्तों। पीवीसी हटा के पीवीसी को कॉपर को मोड़ लेना है और स्विच सॉकेट का जो है एन वाला टर्मिनल, एन वाला टर्मिनल में टाइट कर देना है। अच्छा से हमने टाइट कर लिया दोस्तों ये वाला। और ये मेरा बोर्ड अब बन के तैयार होने वाला है दोस्तों। वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड तक पहुंचाइए दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप और किसी को भी शेयर कीजिए, अपने पेज पे शेयर कीजिए। ये देख लीजिए दोस्तों, ये मेरा नेगेटिव हो गया। अब मेरा फेज वाला वायर मान के चलिए तो दोस्तों फेज वाला वायर हम इसी जगह पे डाल दिए, देख लीजिए वो वायर जो काटे थे दोस्तों, ये देख लीजिए मैंने फेज वाला वायर डाल दिया। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें। चलिए दोस्तों ये बोर्ड में हल्का सा छेद कर लेंगे। ये मेरा एक्सटेंशन बोर्ड बन के तैयार है दोस्तों, दो स्विच वाला। तो देख लीजिए बोर्ड में मैंने छेद कर दिए और इसको लाइन देंगे। अभी लाइन चालू हो गया। ये देख लीजिए दोस्तों, ये मेरा एक्सटेंशन बोर्ड बन के तैयार है और कोई भी वायर सॉकेट में हम डालेंगे मेन लाइन इसमें आ जाएगा। तो ख़ास मकसद यही था दोस्तों कि एक्सटेंशन बोर्ड हमको एक सब्सक्राइबर हमें कमेंट किए, सर ऐसा वीडियो बनाइए जो कि हमको वीडियो की ज़रूरत है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।